नमस्कार, आप देख रहे हैं Rashtra Samachar. शादी करने के लिए लड़का और लड़की अक्सर घर से भाग जाते हैं, ये बात तो आम हो गई है, आप सभी ने सुना होगा। लेकिन क्या कभी आप ये सुने हैं कि बीच शादी में से दूल्हा और दुल्हन दोनों एक साथ दीवार कूदकर भाग जाते हैं? आखिर क्यों? थोड़ा आश्चर्य लग रहा होगा ना? जी हाँ, मैं आपको बताता हूँ। कोरोना महामारी को देखते हुए पंजाब सरकार ने शादियों में लड़का और लड़की की तरफ से सिर्फ 20 लोगों को ही आने की इजाजत दी है। उसके लिए भी जिला मजिस्ट्रेट से मंजूरी लेनी होगी। इसके बावजूद कुछ लोग इस नियमों की धज्जियां उड़ाने से भी बाज नहीं आ रहे हैं। Patiala के Rajpura Town में बनी Committee Center में एक ऐसा ही मामला देखने को मिला। यहां पर आई एक बारात में बिन मंजूरी के 150 से 200 लोग इकट्ठा हो गए। जैसे ही इसकी भनक पुलिस को लगी, वैसे ही मौके पर SHO खुद police force के साथ पहुंच गए। शादी में दुल्हा दुल्हन समेत बाराती बिना मास्क और social distancing के नियम की धज्जियां उड़ा रहे थे। पुलिस जैसे ही Committee Center के अंदर आई, दुल्हा दुल्हन समेत कई लोग दीवार फान कर भागने लगे। पुलिस अधिकारी ने बताया कि मौके पर हमें देख marriage hall में अफरा तफरी मच गई और लोग इधर उधर भागने लगे। पुलिस का कहना है कि 150 से 200 लोग शादी में शामिल हुए थे, जबकि दुल्हन की मां का कहना है कि सिर्फ 20 लोगों को ही शादी में बुलाया गया था। पुलिस ने लड़का और लड़की दोनों पक्षों के खिलाफ मामला दर्ज कर लिया है। पुलिस ने कहा है कि कानून के मुताबिक ही इनके खिलाफ कार्रवाई की जाएगी।